आज का वीडियो है Job Work पार्ट टू, जिसमें कि हम देखने वाले हैं स्टील की शीट यूज़ करके अगर आप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो कैसे आपको मैन्युफैक्चरिंग करनी है, कैसे सेल करना है, ये सारा प्रोसेस हम आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जो स्टॉक आइटम है उसको मैं क्रिएट कर रही हूँ, जो फिनिश्ड स्टॉक आइटम है। तो यहाँ देखिए, सपोज़ कीजिए आप स्टील की शीट से TV Frame बनाते हैं कट करके, तो यहाँ पे सबसे पहले हम फिनिश्ड गुड का जो स्टॉक आइटम है उसको हम क्रिएट करेंगे TV Frame. अगर आप पीसेस में इसको सेल करेंगे तो पीसेस में कर लीजिए। अब यहाँ देखिए सेट बिल ऑफ मटेरियल, अगर ये जो बिल ऑफ मटेरियल हम यहाँ पे सेट करेंगे, जो TV Frame को बनाने में क्या-क्या यूज़ होने वाला है, ये ऑप्शन अगर आपको शो नहीं होता है तो एफ ट्वेल्व प्रेस कीजिए। यहाँ देखिए बिल ऑफ मटेरियल, इस ऑप्शन को जब यस कर देंगे तो ये ऑप्शन इनेबल हो जाएगा एंड आपको शो होगा। यस करेंगे name of bill of material, तो आप बिल ऑफ मटेरियल का को, कोई भी नाम दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे टीवी दिया हुआ है। उसके बाद देखिए यूनिट ऑफ मैन्युफैक्चर, तो यहाँ पे कितने यूनिट की मैन्युफैक्चरिंग आप करना चाहते हैं। सपोज़ कीजिए कोई वन पीसेस का करता है, कोई वन दर्जन का करता है यानी कि ट्वेल्व पीसेस का करता है, कोई सिक्स पीसेस का करता है, कोई पैकिंग वाइज करता है। तो यहाँ पे मैं वन पीसेस का करने वाली हूँ, क्योंकि जब हम मैन्युफैक्चरिंग एंट्री पास करेंगे तो हम कितने भी आ, नंबर का मैन्युफैक्चरिंग एंट्री पास कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हमें सारे कंपोनेंट्स को यूज़ करने हैं जो कि TV Frame बनाने में यूज़ होता है। तो एग्जैक्टली मुझे नहीं पता है कि TV Frame बनाने में क्या-क्या स्टॉक आइटम यूज़ होते हैं, जस्ट मुझे जितना नॉलेज था। तो आप जो भी रॉ मटेरियल्स यूज़ करते हैं, जो भी कंपोनेंट्स यूज़ करते हैं, उन सारे कंपोनेंट्स को वन बाय वन यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए इसमें स्टील की पाइप लगती है एक TV Frame को बनाने के लिए वन पीसेस, तो वन पीसेस मैंने कर लिया है। उसके बाद जो मेटल कॉर्नर है, तो मान लीजिए कि चार मेटल कॉर्नर लगते हैं एक TV Frame को बनाने के लिए, तो फोर पीसेस मैंने कर दिया है। तो जो जो स्टॉक, जो जो रॉ मटेरियल जितनी जितनी क्वांटिटी में लगेगा उतनी उतनी क्वांटिटी में आपको कर लेना है। ऑल्ट सी प्रेस करके एक नट बोल्ट का जो स्टॉक आइटम है वो मैंने क्रिएट नहीं किया था, तो यहीं से ऑल्ट सी प्रेस करके आप क्रिएट भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे नट बोल्ट का स्टॉक आइटम क्रिएट कर लेती हूँ। अंडर जो यूनिट है वो पीसेस, जो इसका एच एस एन कोड है, जो टैक्स है, वो सारा चीज़ फिल करके। अब इस TV Frame को बनाने के लिए जितने भी नट बोल्ट्स लगते हैं, तो जो मैन्युफैक्चरिंग करता है उनको पता होगा, तो उनसे आप रिपोर्ट्स ले सकते हैं कि एक TV Frame को बनाने के लिए क्या-क्या रॉ मटेरियल्स यूज़ होते हैं। मान लीजिए कि ट्वेंटी पीसेस जो नट बोल्ट है वो लगते हैं, नट बोल्ट काफ़ी जगह लगते हैं, तो मान लीजिए कि एक TV Frame को रेडी करने के लिए ट्वेंटी नट बोल्ट्स लगते हैं।
उसके बाद मेटल की फ्रेमिंग जो है वो भी लगती है फोर पीसेस। तो जो जो रॉ मटेरियल्स यूज़ होते हैं उन सारे रॉ मटेरियल्स को आपको यहाँ पे वन बाय वन मेंशन करना है, कितनी क्वांटिटी में वो यूज़ हो रहे हैं एक TV Frame को बनाने के लिए, वो आपको मेंशन करना है। जीएसटी इसके ऊपर एप्लीकेबल होगा। TV Frame का जो एचएसएन कोड है वो फिल कर लीजिए, टैक्सेबल में टैक्सेबिलिटी और 18% टैक्स रेट अप्लाई करते हुए अब यहाँ पे हमने जो TV Frame यानी कि जो हमारा फिनिश्ड गुड है उसको क्रिएट कर लिया है और उसमें हमने बिल ऑफ मटेरियल को भी सेट कर लिया है। अब हम रॉ मटेरियल्स को परचेज़ करेंगे तो परचेज़ की एंट्री मैंने आपको फर्स्ट वाले वीडियो में बताया है, यही आगे वीडियो में भी आप देख सकते हैं कि कैसे आपको परचेज़ करना है। अब यहाँ पे ऑल्टर पे जाएंगे हम वाउचर टाइप में और ये मैन्युफैक्चरिंग वाउचर जो है इसको हमें इनेबल करना है। एक्टिवेट this voucher type इसको यस कर लीजिए और जो मेन ऑप्शन है यूज़ एज मैन्युफैक्चरिंग जर्नल, तो इस ऑप्शन को भी आपको यस करना है, तभी आप मैन्युफैक्चरिंग वाउचर को as a manufacturing entry use कर सकते हैं। तो गेटवे ऑफ Tally से हम we press करेंगे, राइट हैंड साइड से अदर वाउचर पे क्लिक करके मैन्युफैक्चरिंग का वाउचर जो हमने अभी जस्ट एक्टिवेट किया था उसको सेलेक्ट कर लीजिए। एफ टू प्रेस करके हमें डेट को सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद नेम ऑफ प्रोडक्ट। तो यहाँ देखिए सबसे पहले आपको ध्यान देना है, यहाँ पे कंफ्यूजन हो जाती है कि हम यहाँ पे किस चीज़ की मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे TV Frame की मैन्युफैक्चरिंग एंट्री पास कर रहे हैं। मान लीजिए आपके यूनिट में TV Frame 100 पीसेस या फिर 200 पीसेस बना, तो वहाँ से रिपोर्ट बन के आती है कि 100 पीसेस हमने मैन्युफैक्चर किया है। तो सेम हमें अपने बुक्स में भी शो करना होता है कि किस डेट में कितना क्वांटिटी मैन्युफैक्चर हुआ है। तो हम यहाँ पे टीवी यूनिट सेलेक्ट करेंगे, जितनी भी क्वांटिटी में आप करना चाहते हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ पे 100 क्वांटिटी लिया है, तो आप देखेंगे रॉ मटेरियल्स ऑटोमेटिकली जो है कंजम्पशन यहाँ पे आपको शो हो रहा है कि कितना कितना क्वांटिटी कौन कौन सा रॉ मटेरियल यूज़ हो रहा है। यहाँ देखिए मेटल कॉर्नर जो है 400 पीसेस है और जो नट बोल्ट है वो 2000 पीसेस है। तो जो भी आप बिल ऑफ मटेरियल में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सारा जो रॉ मटेरियल है वो लेस हो जाता है। नट बोल्ट का आप देखेंगे प्राइस नहीं शो हो रहा है क्योंकि मैंने इसको परचेस नहीं किया था, डायरेक्टली मैंने क्रिएट किया था, इसीलिए इसका जो रेट है वो आपको शो नहीं हो रहा है। अब यहाँ पे हमने मान लीजिए कि ये सारे रॉ मटेरियल्स यूज किए यूज़ किए हैं। अब उसके बाद इसको बनाने के लिए लेबर कॉस्ट जो है वो भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, पैकिंग चार्जेस जो है वो भी ऐड कर सकते हैं। तो पूरी कम्प्लीटली अगर मैन्युफैक्चरिंग एंट्री करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। इससे आपका एक प्रोडक्ट का जो कॉस्ट है वो प्रॉपर निकल के आएगा। यहीं पे ऑल्ट सी प्रेस करेंगे हम और यहाँ से मैं लेबर चार्जेस यानी कि जो मेकिंग चार्जेस होता है तो वो हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। Labour charges under indirect expenses, क्योंकि जो हम लेबर चार्जेस दे रहे हैं हमारे बिजनेस के लिए इनडायरेक्टली एक्सपेंसेस होगा। मान लीजिए कि 100 पीसेस TV Frame बनाने में हमारा 3000 लेबर कॉस्ट आया है। ऑल्ट सी प्रेस करेंगे और पैकिंग चार्जेस भी हमें लगाया जो पैकिंग किया गया है, तो पैकिंग चार्जेस का भी ledger under indirect expenses create करना है आपको। और जो भी पैकिंग चार्जेस का अमाउंट है 1000, 2000, 3000 जो भी है वो आप यहाँ पे फीड कर सकते हैं। तो आप देखेंगे 100 TV Frame को बनाने के लिए टोटल 27,000 की कॉस्ट आई है। इससे आप डिवाइड करेंगे 100 का तो वन पीस का आपका प्राइस निकल के आएगा। अब इसके बाद जब आप सेल करेंगे तो उसके ऊपर जो भी आप मार्जिन रखना चाहते हैं उस मार्जिन को रख के आप सेल कर सकते हैं। तो यहाँ पे गेट पे आप Tally से यस प्रेस करेंगे तो आप स्टॉक आइटम भी देख सकते हैं। TV Frame में देखिए 100 पीसेस आपको शो हो रहा है, it means कि आप 100 पीसेस सेल कर सकते हैं। तो गेटवे ऑफ Tally से हम वी प्रेस करेंगे, राइट हैंड साइड से सेल्स वाला वाउचर हम सेलेक्ट कर लेंगे और कैसे आपको सेल करना है वो भी मैं आपको यहाँ पे शो करती हूँ। तो जिस भी पार्टी को आप सेल करेंगे उस पार्टी का लेजर क्रिएट नहीं है तो ऑल्ट सी प्रेस करके लेजर भी क्रिएट कर सकते हैं। कैश में सेल कर रहे हैं तो कैश का लेजर आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। नेम ऑफ आइटम में TV Frame हम सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ देखिए क्वांटिटी, कितनी क्वांटिटी आप सेल कर रहे हैं वो क्वांटिटी आपको फील करनी है। मान लीजिए फिफ्टी पीसेस हम सेल कर रहे हैं। अब जो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड हमारा कॉस्ट आया था हंड्रेड पीसेस को बनाने के लिए, उससे आप डिवाइड कीजिए। ट्वेंटी सेवन थाउजेंड को हम हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो वन पीस का आएगा। तो जो भी रेट आएगा उसके ऊपर दस परसेंट, पाँच परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट जो भी आप मार्जिन रखना चाहते हैं, प्रॉफिट रखना चाहते हैं, वो रख के आप यहाँ पे सेल में जो रेट है वो पुटअप कर सकते हैं। और लोकल में सेल कर रहे हैं तो C G S T, S G S T apply कर लीजिए। अगर आप इंटरस्टेट कर रहे हैं तो I G S T apply कर लीजिए। तो इस तरीके से हमने सेल कर लिया। तो इस तरीके से मैंने आपको आज के इस वीडियो में बताया कि कैसे आप अपने फिनिश गुड के स्टॉक आइटम को क्रिएट कर सकते हैं, कैसे आपको बिल ऑफ मटेरियल सेट करना है, मैन्युफैक्चरिंग एंट्री कैसे पास करनी है, उसके बाद आप कैसे सेल करेंगे उस फिनिश्ड गुड को। तो इस तरीके से आप सेल भी कर सकते हैं। और उसके बाद एक और एंट्री मैं आपको बता देती हूँ। तो यहीं से हम सेल्स वाला वाउचर सेलेक्ट कर लेंगे। जिस पार्टी को आप सेल कर रहे हैं उस पार्टी का लेजर आप सेलेक्ट कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ पे नेम ऑफ आइटम, तो ऑल्ट सी प्रेस करके यहाँ पे स्क्रैप सेल्स, ये एंट्री मैं आपको बता रही हूँ। जैसे कि जो काफ़ी सारे प्रोडक्ट आप बनाते हैं, स्टील का जो शीट है उसको कट करते हैं तो जो छोटे-छोटे पीसेस होते हैं स्टील के वो हमारे यूज़ में तो आएंगे नहीं, हम उसको स्क्रैप में सेल करेंगे। तो स्क्रैप में जिस भी पार्टी को आप सेल करोगे उस पार्टी का लेजर सेलेक्ट कर लीजिए। स्क्रैप सेल का लेजर आपको कैसे क्रिएट करना है मैंने आपको स्क्रीन पे यहीं पे शो किया है। तो ऑल्ट सी प्रेस करना है यहीं पे आपको, और स्क्रैप सेल्स का लेजर हम क्रिएट करेंगे अंडर इनडायरेक्ट इनकम के, क्योंकि जो आप स्क्रैप सेल करने वाले हैं, जो आप स्टील की शीट परचेज करते हैं उसमें जो भी स्क्रैप निकलता है, वेस्टेज निकलता है, तो हम किसी पार्टी को सेल कर देते हैं तो उसको रीयूज़ कर लेते हैं। तो स्क्रैप सेल का जो भी एस एस सी कोड होगा और उसके बाद जीएसटी इसके ऊपर एप्लीकेबल होगा और इसको हम सेव कर लेंगे। और जो भी जितने भी अमाउंट का आप यहाँ पे सेल कर लेंगे, मान लीजिए आपने five thousand, three thousand, ten thousand जो भी स्क्रैप सेल किया है अमाउंट का, वो सेल कर लीजिए, इसके ऊपर टैक्स अप्लाई कर दीजिए। तो यहाँ पे हमने स्क्रैप जो वेस्टेज जो हमारा बचता है, जो हम प्रोडक्ट बनाते हैं रॉ मटेरियल लेके, और कोई ऐसा मान लीजिए गत्ते की फैक्ट्री है तो गत्ता वेस्टेज निकलता है, लोहे की फैक्ट्री है तो लोहा वेस्टेज निकलता है, स्टील की फैक्ट्री है तो स्टील वेस्टेज निकलता है। तो ये सारे वेस्टेज को हम इस तरीके से काफ़ी सारी पार्टियां हैं जो टेंडर निकालती हैं और बड़े-बड़े कंपनी से।